हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? मेरा नाम दीपक है और मैं आप सबका स्वागत करता हूं मेरे चैनल Apka HR Consultant में। Aj ke is video में आ, मैंने जो टॉपिक लिया है वो है ESIC या फिर आ, जिसको हम फुल फॉर्म के तौर पे बोल सकते हैं employee state insurance scheme act. ठीक है, तो आज हम लोग ESIC के बारे में डिटेल में बात करेंगे, आ, इसके सारे फीचर्स मैं आपको बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं। जान लेते हैं कि ESIC बेसिकली होता क्या है। ठीक है, तो ESIC बेसिकली जो इसका फुल फॉर्म है या बेसिकली स्टैंड्स फॉर वो ये है कि एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस स्कीम। ठीक है, जो कि एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन के द्वारा मैनेज किया जाता है। ठीक है, जिसको ministry of labour and employment law के अंडर बनाया गया है और जो और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर आता है। ठीक है, सिंपल सी चीज है। ये बेसिकली एक सोशल सिक्योरिटी और हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है जो कि इंडियन एम्प्लॉयज को दिया जाता है। ESIC एक सोशल सिक्योरिटी बोल सकते हैं और या फिर हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है। ठीक है, जो कि जितने भी इंडियन एम्प्लॉयज हैं उनको दिया जाता है एक रेगुलर पे के नीचे बेसिकली। ठीक है, तो वो मैं आपको बताऊंगा कि कितने पे के नीचे जो है ये एप्लीकेबल होता है। ठीक है, ESIC जो है ये सारी की सारी फैक्ट्रीज और एस्टेब्लिशमेंट जो ऑफिसेज होते हैं, ठीक है, वहाँ पे एप्लीकेबल होता है जहाँ पर 10 या 10 से ज़्यादा लोग काम कर रहे होते हैं। ठीक है, ESIC हर उस फैक्ट्री और हर उस एस्टेब्लिशमेंट या ऑफिसेज में एप्लीकेबल होता है जहाँ 10 या 10 से ऊपर एम्प्लॉय जो है काम करते हैं। और जैसे कि मैं पहले बता रहा था कि मैं रेंज भी बताऊंगा जो सैलरी है जिसके नीचे वालों को लिए ये यूज़ होता है वो है 21,000। ठीक है, एम्प्लॉय एप्लीकेबल फॉर ESIC, जिनके लिए ESIC एप्लीकेबल है वो जिनकी मंथली वेजेस जो है 21,000 ग्रॉस पे है, जिनकी 21,000 ग्रॉस पे आती है उसके नीचे वालों के लिए ESIC एप्लीकेबल होता है और वो इस स्कीम में कवर्ड होते हैं दोस्तों। 21,000 के ऊपर जो होता है, जिनकी ग्रॉस पे 21,000 के ऊपर है, उनके लिए ये बिल्कुल भी एप्लीकेबल नहीं है। पहले ये 15,000 होता था, लेकिन अब अमेंडमेंट होने के बाद ये 21,000 कर दिया गया है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगले में जान लेते हैं बेनिफिट्स। बेनिफिट्स छः हैं यहाँ पे। ठीक है, सबसे पहले सिकनेस बेनिफिट आता है। ठीक है, आ, जो सिकनेस बेनिफिट मिलता है आप लोगों को, आ, जो भी एम्प्लॉय इसके अंदर कवर हैं ESIC में। फिर दूसरा मैटरनिटी बेनिफिट होता है दोस्तों जो मिलता है, जो भी ESIC के अंडर कवर होते हैं। फिर तीसरा मेडिकल बेनिफिट होता है। मेडिकल बेनिफिट भी जो है इसके थ्रू मिलता है ESIC Act के थ्रू। फिर डिसेबलमेंट बेनिफिट मिलता है दोस्तों। फिर अगला आता है डिपेंडेंट बेनिफिट जो कि मिलता है ESIC के थ्रू जो एप्लीकेबल होता है। और आखिरी में होता है फ्यूनरल बेनिफिट, ठीक है। फ्यूनरल बेनिफिट भी आप लोगों को आ, मिलता है जो भी ESIC के अंतर्गत आते हैं, जिनकी ग्रॉस पे जो है ट्वेंटी वन थाउजेंड के नीचे है। आ, मैं बेनिफिट्स को अगले वीडियो में एक्सप्लेन करके बता दूंगा, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है। मैंने इसलिए आप लोगों को ओवरव्यू दिया है कि ये ये बेनिफिट्स होते हैं, इसको मैं अगले वीडियो में आप लोगों को एक्सप्लेन कर दूंगा दोस्तों। तो चलिए शुरू आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ जान लेते हैं कि ESIC की कैलकुलेशन कैसी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम कैलकुलेशन के हिसाब से देखें तो सबसे पहले तो देख लेते हैं कि ESIC रूल जो है आ, ये ESIC Act 1948, employee state insurance scheme act 1948 के तहत जो है ये ग्रॉस सैलरी के ऊपर लगता है। कैलकुलेशन जो भी होती है ये ग्रॉस सैलरी के ऊपर होती है और it is calculated on the basis of gross salary, ठीक है, wages pay per month and minimum limit is up to twenty one thousand. जैसे कि मैंने पहले भी आप लोगों को बताया कि ये ट्वेंटी वन थाउजेंड का जो लिमिट है उसके नीचे वालों के लिए ये लगता है। पहले ये फिफ्टीन थाउजेंड होता था लेकिन अब ये फिफ्टीन थाउजेंड नहीं है, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे कंट्रीब्यूशन की अगर हम बात करें तो ESIC में जो एम्प्लॉय का जो कंट्रीब्यूशन होता है, ठीक है, इसमें वो 0.75 होता है, ठीक है। पहले ये 1.75 था, ठीक है, वो ग्रॉस सैलरी के ऊपर जो लगता है, ठीक है। इसमें अलाउंसेस भी, जो बेसिक प्लस अलाउंसेस हैं वो भी इंक्लूड होते हैं, ठीक है। तो अभी ये कितना हो गया है, अभी 0.75 परसेंटेज जो है ग्रॉस सैलरी का वो इंक्लूड होता है। और यहाँ पे एम्प्लॉय को तो 0.75 देना पड़ता है, लेकिन उसी दूसरी तरफ जो है अगर हम देखें तो एम्प्लॉयर का जो कंट्रीब्यूशन होता है वो 3.25% होता है दोस्तों। पहले ये 4.75 था ऑफ अ ग्रॉस सैलरी जो कि पेबल होती है एम्प्लॉय को, लेकिन अब ये जो है घटा के जो है 3.25 कर दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे हम एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं जो यहाँ पे दिया है मैंने कि अगर किसी की ग्रॉस सैलरी, ठीक है, किसी की ग्रॉस सैलरी जो है एट थाउजेंड है पर मंथ, ठीक है, तो उसको हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो अगर किसी की gross salary of an employee is eight thousand per month है तो उसका eight thousand into zero point seven five, employee का जो कंट्रीब्यूशन हो जाएगा वो eight thousand into zero point seven five कर देंगे तो इक्वल टू सिक्सटी रुपीज वो हो जाएगा, ठीक है। तो सिक्सटी रुपीज जो है वो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन हो जाएगा ESIC के प्रति। अब दूसरा जो है एम्प्लॉय के के तरफ से देखते हैं, एम्प्लॉयर के तरफ से वो है eight thousand into three point two five percent कर देते हैं हम, ठीक है। तो eight thousand into three point two five तो टू सिक्सटी रुपीज़। तो इसमें जो है टू सिक्सटी रुपीज़ जो है वो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे ही हम ESIC बेसिकली कैलकुलेट करते हैं। फिर उसके बाद अगर नेट पे निकालनी होती है तो यहाँ पे ये डिडक्शन में अकाउंट हो जाते हैं। जो ESIC होता है, ESIC और पीएफ, ठीक है, ये दोनों जो है डिडक्शन में चले जाते हैं दोस्तों। ठीक है, तो ESIC बेसिकली इस प्रकार से कैलकुलेट किया जाता है। ठीक है दोस्तों, होप करता हूँ आप लोगों को ये कैलकुलेशंस और ESIC की डेफिनेशन और जो है ये प्रॉपर तरीके से समझ आई हो। और जैसे कि मैंने पहले बताया जो बेनिफिट्स हैं मैं उनको अगली वीडियोस में काफ़ी विस्तार पूर्वक जो है आप लोगों को बता दूंगा। ठीक है, क्योंकि उसमें काफ़ी सारे पॉइंट्स जो हैं वो थोड़े कवर करने पड़ेंगे, इसलिए मैंने यहाँ पे आप लोगों को जो है ओवरव्यू दिया है। बाकी डिटेल में जो है मैं अगले वीडियो में आप लोगों को ESIC के बारे में बता दूंगा दोस्तों। होप करता हूँ आप लोगों को ये डिटेल पसंद आया है और आशा करता हूँ कि पसंद आया हो। <clears throat> दोस्तों इसी तरह जो है अपना प्यार बनाए रखें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, क्योंकि मुझे पता है आ, कि बहुत सारे लोगों को ESIC, पीएफ इन सब चीज़ों के बारे में ज़्यादा ज्ञान नहीं है। आ, तो मेरी कोशिश यही है कि आप लोगों के को ज़्यादा से ज़्यादा जो है इन एचआर टर्म्स के बारे में थोड़ा सा ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है, ताकि आप लोग कहीं ठगे ना जाएं और अगर आप लोग को कहीं कन्फ्यूजन होती है तो वो कन्फ्यूजन आप लोगों की दूर हो। ठीक है, तो आशा करता हूँ आप लोगों को पसंद आया हो आज का वीडियो और ज़्यादा से ज़्यादा लोग प्लीज़ सब्सक्राइब करें अगर आप लोगों को पसंद आता है मेरा चैनल तो, और ज़्यादा से ज़्यादा लोग प्लीज़ लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें जिनको ये ज़रूरी इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड है। ठीक है दोस्तों, तो आज के वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आप लोगों को पसंद आया हो। मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों, अपना ख्याल रखें, धन्यवाद।